तेज गेंदबाज अंकित राजपूत के करियर की सर्फशेज गेंदबाजी की मदद से किंग सेलेवन पंजाब ने गुरुवार को आईपेल के मैच में सुन्राइजर सहदराबाद को 6 विकेट पर 132 रन पर रोग दिया राजपूत ने 14 रन देकर 5 विकेट लिये कानपूर के सिवा तेज गेंदबाज ने पहले स्पेल में तीन और आखरी ओवर में दो विकेट लेकर मेजबान बलेबाजी को तहस नहस कर दिया सुन्राइजर के लिए मनीश पांडे ने 59 गेंद में 54 रन बनाए जबकि शाकिबल हसन ने 28 और यूसुफ पठा ने नाबाद 21 रन जोड़े पांच वेवर के आखिर में सुन्राइजर के तीन विकेट 27 रन पर गिर चुके थे टॉप अर्डर के बलेबाज राजपूत की इंदों को मिल रही उच्छाल और स्विंग का सामना नहीं कर सके कप्तान केन विलियमसन पारी की चौती ही गेंद पर खाता खुले बिना अपना विकेट गमा बैठे इसके बाज शिकर दवन और रिद्धिवान सहा को लगतार ओबरों में पैवेलियन भेज कर सन्राइजर को गंभीर संकट में डाल दिया दवन ने स्लिप में करुन आयर को कैश थमाया अगले ओवर में सहा का कैच एंडू टाय ने लपका टाय ने अगली गेंद पर पांडे का कैच टपकाया वरना सन्राइजर्स की स्थेती और खराब होती सन्राइजर्स को एक और रहत मिली जब शाकिब को बरिंदर सरान ने कैच आउट करा दिया लेकिन वो गेंद नो बॉल निकली पांडे और शाकिब ने चौथे विकेट के लिए तिरपन गेंदो में बावन रन जोडे लेकिन इसी बीच जो खतरनाग गेंद बास इस मैर्च में उभर कर आया उसका नाम है अंकित राजपूत जियां अंकित राजपूत पंजाब टीम के शांदार प्लेयर माने जा रहे हैं आपको बता दें कि कलंकित राजपूत ने चार ओरों में 14 अरंदे कर 5 महत्वपूंट सफलताएं हासिल की नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट स्टेस के रिपोर्ट